नमस्कार, आप लड़का लड़की हो, एक दूसरे से शादी करने जा रहे हो, शादी के बंध बंधन में बंधने जा रहे हो। कहते हैं कि शादी के बंधन में बंधने से पहले लड़का लड़की के छत्तीस गुण मिलाए जाते हैं। अच्छी बात है, जितने ज़्यादा गुण मिलते हैं उतने ज़्यादा उनकी शादी सक्सेस होती है। लेकिन साथ में आप ये चार गुण भी मिला लेना, लड़का लड़की के अंदर देख लेना, लड़की लड़के के अंदर देख लेना। अगर ये चार गुण अगर आपके होने वाले हस्बैंड में है, आपके होने वाले पति में है, तो आपकी लाइफ बेटर रहेगी। वरना अगर ये चार गुण अगर आपके हस्बैंड में या या आपके होने वाली पत्नी में नहीं है, तो हो सकता है कि आपकी शादीशुदा ज़िंदगी खराब हो जाए, स्पॉइल हो जाए, रोज आपके बीच में लड़े झगड़े हो, ऐसा भी हो सकता है। इसलिए आप शादी करने जा रहे हैं तो उससे पहले ये चार बातें नोट कर लें अपनी पत्नी में या फिर लड़की अपने पति में होने वाले। ये चार बातें होनी बहुत जरूरी है। पहला, अच्छा व्यवहार, गुड बिहेवियर। आपके होने वाले हस्बैंड में या आपके होने वाले पत्नी में गुड बिहेवियर होना चाहिए। गुड बिहेवियर मतलब एक अच्छी बोली बोलनी होने वाली चाहिए लोगों से, या आपके आने वाले घर पे, या कैसे वो व्यवहार करती है, उसका व्यवहार कैसा है, चिड़चिड़ापन तो नहीं है, वो ज़्यादा लोगों से दूर तो भागती नहीं है, या फिर वो अकेले रहना तो पसंद नहीं है। ये आपको देखना ज़रूरी होगा। आपके होने वाले जीवन साथी में गुड बिहेवियर की आदत होनी चाहिए। अगर उसके अंदर गुड बिहेवियर की आदत नहीं है तो वह आपके घर में एडजस्ट नहीं हो सकती। या फिर अगर आपके पति में गुड बिहेवियर की आदत नहीं है होने वाले पति में, तो वह आपके साथ में एडजस्ट नहीं हो सकता। तो सबसे पहले देखिए कि अच्छा व्यवहार है कि नहीं, तभी आप अपने रिश्ते को आगे बढ़ाना। सेकंड, साफ नीयत। पति हो या पत्नी हो, आपके जो भी होने वाले हो, उनके नीयत में खोट नहीं होना चाहिए। अगर उसके नीयत में खोट हुआ तो आपकी लाइफ खराब हो सकती है। चाहे लड़की हो या चाहे लड़के हो, किसी के भी नीयत में खोट नहीं होना चाहिए। नीयत में खोट का मतलब क्या होता है कि आप शादी किसी के साथ में करने जा रहे हैं, बाहर आपके क्या चक्कर चल रहा है, चलो ठीक है, शादी से पहले तो हो सकता है कि होप होता भी हो, लेकिन शादी के बाद तो नेक नीयत रखनी होगी आपको।
अपनी पत्नी के लिए आपको डेडिकेट होना होगा। आप पत्नी हो तो अपने पति के लिए डेडिकेट होना होगा। नीयत आपको साफ रखनी होगी। थर्ड, नेक दिल, आपका दिल साफ रखना होगा। आपको सभी को साथ में लेके चलना होगा। आपको स्वार्थी नहीं बनना होगा। अगर आप पूरे परिवार को साथ में लेके चलोगे तो आपकी लाइफ, पति पत्नी की लाइफ अच्छी रहेगी। वरना आपके दिल में खोट है, आपके दिल में किसी के प्रति ईर्ष्या है, जलन की भावना है, तो पति पत्नी के बीच में रिश्ता सामान्य नहीं रहेगा। फोर्थ, ईमानदारी। आपके होने वाली पत्नी में ईमानदारी होना बहुत ज़रूरी है, या फिर आपका हस्बैंड हो रहा है होने वाला, उसमें भी ईमानदारी होना बहुत ज़रूरी है। एक दूसरे के अंदर बॉन्डिंग नहीं है, पति पत्नी के बीच में ईमानदारी नहीं है किसी भी रिश्ते को लेकर, चाहे मम्मी पापा के रिश्ते को लेकर या चाहे अपने भाई बहन के रिश्ते को लेकर या समाज में रिश्ते को लेकर, चाहे एक दूसरे को रिश्ते को लेकर अगर ईमानदारी नहीं है तो आप दोनों की लाइफ आगे सही ढंग से नहीं चल पाएगी। आप दोनों के बीच में हमेशा झगड़े होते रहेंगे। इसलिए ईमानदारी होनी बहुत ज़रूरी है आपके रिश्ते में। इसलिए चार चीज़ें एक दूसरे में देख ले, लड़का लड़की में देख ले और लड़की लड़के में देख ले। अच्छा व्यवहार, साफ नीयत, नेक दिल और ईमानदारी, ये चार चीज़ें अगर आपके जीवन साथी में होगी ना, तो आपको जीवन में कभी भी तकलीफ नहीं उठानी पड़ेगी, कभी भी दुख नहीं देखना पड़ेगा। आपकी लाइफ बहुत ही अच्छी चलेगी।